हेलो बच्चों, आज हम लोग आपके सामने आए हैं कुछ चीज़ों पे बात करने के लिए। When it comes to competitive exam, जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात होती है और ये बात होती है कि how to start, when to start, कैसे प्रिपरेशन करें, कहां से प्रिपरेशन करें, कौन सा एक सही समय होता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। सर मेरे हिसाब से बच्चों के या पेरेंट्स के दिमाग में ये कॉमन क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। आज तक किसी भी पेरेंट ने या बच्चे ने मुझसे जब ये क्वेश्चन पूछा है तो मेरा एक ही आंसर होता है, बहुत हिंदी में एक सीधी सी कहावत है तो जब जागो तब सवेरा। और भाई साहब जितनी जल्दी जागो उतना सवेरा या दिन उतना ही ज्यादा खुशहाल होता है, प्रोडक्टिव होता है, आप ज्यादा काम कर सकते हो। तो इसमें जो बच्चे 9 से टेंथ मूविंग है, टेन टू इलेवेंथ मूविंग या eleven to twelfth moving students हैं, जो unacademy से आज तक नहीं जुड़ पाए थे क्योंकि unacademy का पहला सेशन है और ये लेट स्टार्ट हुआ था, तो उन बच्चों के लिए आज बहुत बड़ी न्यूज़ सर लोग आपको सुनाने वाले हैं और आपके लिए वो गुड न्यूज़ है। मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दो बातें हैं, या तो आप टाइम से स्टार्ट कीजिए, टाइम से स्टार्ट कीजिए, सही अच्छे टीचर से पढ़िए, ठीक है, ये एक तरीका होता है, या फिर आप एक्सेप्शनल कुछ मतलब एक्सेप्शनल टैलेंट है आप में, तब आप let start करके भी बाकी लोगों से कॉम्पीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप समझते हैं कि आप एक लेबोरियस स्टूडेंट है, एवरेज स्टूडेंट है, ठीक है, और जिस हिसाब का नीट या जेई एग्जाम का सर आजकल कॉम्पिटिशन हो गया है, ठीक है, उसमें कोई भरोसा नहीं होता कौन बच्चा कितने मार्क्स लेके आए, क्योंकि बच्चों के सिली मिस्टेक्स होने, अ, लगते हैं, नेगेटिव एग्जाम, नेगेटिव मार्किंग का एग्जाम है। तो इसमें टाइम से जितना ज़्यादा टाइम से स्टार्ट करेंगे, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, हर चैप्टर की प्रैक्टिस के लिए उतना ज़्यादा टाइम मिलेगा। आप मॉक टेस्ट ज़्यादा कर सकते हैं, full length test, half syllabus test ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये क्वेश्चन प्रैक्टिस का ही गेम है। तो बच्चे जल्दी स्टार्ट कीजिए ताकि रेस को आप टाइम से फिनिश कर पाए, टॉपर बन पाए। और बाकी जो गुड न्यूज़ की मैं बात कर रहा था सर आपके साथ शेयर करेंगे।
Thank you sir. Hello everyone. Sir ने आपको बता ही दिया है मुद्दे की बात कि आज हम यहां आपके लिए एक बहुत अच्छी खबर लेके आए हैं। देखो यार, एक फ्रैंकली बात कहता हूं, we are doing great, okay, हम बहुत अच्छा कर रहे हैं। और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि जल्दी जुड़ जाइए। एक तो आपको सबसे बड़ा जो बेनिफिट मिलेगा वो मिलेगा फीस का। अभी हमारा एडमिशन चल रहा है नाइन टू ट्वेल्थ, लेकिन अभी जो हम discount दे रहे हैं बच्चों को 25% early bird offer 11 12th बच्चों के लिए। तो अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, this is the best time, आप हमसे जुड़ सकते हैं और फीस में बेनिफिट भी पा सकते हैं। तो बिना देरी किए जुड़िए। जब हम सही समय पे स्टार्ट करते हैं तो कहते हैं कि हम बहुत संभल के चलते हैं और अपनी कमियों को बहुत अच्छे से एनालाइज करते हैं।
तो सही समय पे स्टार्ट करिए, प्रॉपर तरीके से स्टार्ट करिए, जो बेस्ट है उनके साथ स्टार्ट करिए। सो बिना देरी किए हमसे जुड़िए। जी हाँ सर, आगे की जानकारी Acid Sir बताना चाहेंगे।
सर एक डाउट आ रहा है मेरे मन में, अभी बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने, मास ऑफ स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया है अनसेट का एग्जाम।
जी हाँ सर, जी हाँ
आप 25% यहाँ पे भी discount की बात कर लें EARLY BIRD ऑफर के लिए, तो उसमें भी बच्चों ने discount पाया है। तो क्या बच्चे इस discount के साथ उस discount को भी यूज कर सकते हैं एक साथ, या इन दोनों discount में कोई एक ही discount यूज कर सकते हैं? थोड़ा इसको एक्सप्लेन करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बहुत बहुत लॉजिकल और बहुत सही सवाल सर ने पूछा है, जो शायद बहुत सारे बच्चों के मन में होना भी चाहिए। तो प्यारे बच्चों, मैं आपसे बता दूं कि जो अनसेट का एग्जाम है आपका, उसमें आपको जो discount मिल रहा है और ये उन दोनों में आप किसी एक का फायदा उठा सकते हैं, which ever is higher.
जो ज़्यादा।
जी हाँ, जो ज्यादा आपको discount मिल रहा है उसका बेनिफिट आप ले सकते हैं, लेकिन दोनों में से किसी एक का ही बेनिफिट आपको मिलेगा।
मैं यहाँ पर एक बात बोलना चाहूँगा सारे लर्नर्स को, जैसे कि आपको पता है कि unacademy offline centre Kota थोड़ा लेट में स्टार्ट हुआ, और जिस तरह से हम सब लोग हार्डवर्क कर रहे हैं, और वो हार्डवर्क इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि आप लोग का सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिल रहा है।
जी सर।
सपोर्ट किस तरह से, एक फेथ के रूप में सपोर्ट मिल रहा है कि सर जो हमारे कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, और हम दिन प्रतिदिन अपने पीछे की चीज़ों को और अच्छे से व्यवस्थित करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ये सबसे अच्छी बात है। बहुत सारे लर्नर्स हमसे बात कर रहे हैं कि सर हमें आगे भी एडमिशन लेना है, या कुछ ऐसे भी हैं जिनके पास किसी ना इकोनॉमिकल प्रॉब्लम के कारण वह चीज़ों को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं। इस पर हम लोगों ने गहन चिंतन और मंथन किया, और unacademy हमेशा लर्नर के बारे में पॉजिटिव ही सोचता है, कहीं ना कहीं से कोई ना कोई discount लाया जाए जिससे मैक्सिमम लर्नर हमसे जुड़ सकें, तो एक बहुत ही फायदेमंद। मैं भी सुना तो मतलब हम लोग आपस में बात कर रहे थे, इतना अच्छा लगा कि चलो 25% अचानक सभी को discount मिलना ये बहुत अच्छी बात है। तो आइए, जैसे कि आपको पता है हम एडुकेटर्स पर जो आपका फेथ है वो फेथ हमेशा बना रहे और हम उस फेथ को हमेशा बनाए रहेंगे। तो ये सारे के सारे जो एडुकेटर आपके हैं, जो आपके चहेते एडुकेटर हैं, वो सब आपको पढ़ाने वाले हैं। आप आइए, अधिक से अधिक आइए और इस EARLY BIRD ऑफर का फायदा उठाइए। बाकी सर आपको बताएंगे।
तो बच्चे सर ने बोल ही दिया कि पहले आपने अनसेट एग्जाम जो स्कॉलरशिप एग्जाम था unacademy का वो दिया, उसके थ्रू अगर बेनिफिट मिल रहा है तो ज़्यादा बेनिफिट वो ले सकते हैं, अदरवाइज सर ने इंश्योर कर दिया कि इतना तो आपको 30th of November से पहले रजिस्ट्रेशन कराने पे ये मिल ही जाएगा। ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ उम्मीद 30th of November से पहले रजिस्ट्रेशन कराने पर ये 25% तो आपको discount मिल ही जाएगा।
थर्टीएथ ऑफ नवंबर से पहले।
तो बच्चे अब बात इसके बाद बात रहती है सिर्फ मेहनत करने की, लग के पढ़ने की। पढ़ाने वाले लोग आपके सामने है, पूरी टीम आप देख सकते हो, ठीक है। और दूसरे, दूसरा जो काम है क्वेश्चन प्रैक्टिस का, सिंसियर रहने का, डिसिप्लिन रहने का, वो काम आपको करना है। सर कुछ कहना चाह रहे हैं?
जी हाँ, बाद में मत कहना discount का पता ही नहीं था, अभी discount मिल रहा है, एडमिशन करा लीजिए। ऑलराइट, सो मिलते हैं सभी से, लेट्स क्रैक इट।